आप सुन रहे हैं Aaj Tak Radio.
नमस्कार, एक बजे के खास खास समाचारों के साथ मैं माधुरी। अहमदाबाद में आज एक निजी अस्पताल में आग लग जाने से तीन महिलाओं सहित कम से कम आठ कोरोना मरीजों की मौत हो गई। ये घटना नवरंगपुरा इलाके में स्थित श्रेय अस्पताल के आईसीयू वार्ड में सुबह लगभग तीन बजे हुई। सरकार ने इस अस्पताल को कोरोना के उपचार के लिए नियत किया था। आग बुझाने की कोशिश करते हुए अस्पताल का एक चिकित्सा कर्मी भी घायल हो गया। आग लगने के कारणों और पूरी घटना की जाँच के आदेश दे दिए गए हैं। जाँच के लिए एक कमेटी गठित की गई है जो तीन दिन में अपनी रिपोर्ट देगी। आग को काबू कर लिया गया है। बाकी के इकतालीस मरीजों को सरकारी अस्पताल भेज दिया गया है। अस्पताल में करीब 50 कोरोना मरीज़ भर्ती थे। इस घटना पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी दुख प्रकट किया है और गृह मंत्री अमित शाह ने भी दुख जताया है। मृतकों के परिजनों को प्रधानमंत्री राहत कोष से दो दो लाख रुपए और घायलों को पचास पचास हज़ार रुपए की सहायता प्रदान करने की घोषणा की गई है। भाजपा के वरिष्ठ नेता और पूर्व केंद्रीय मंत्री मनोज सिन्हा जम्मू कश्मीर के नए उपराज्यपाल होंगे। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने उन्हें कल नियुक्त किया। इससे पहले बुधवार को मुर्मू ने जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल पद से इस्तीफा दे दिया था। सूत्रों के मुताबिक मुर्मू को Delhi में कोई और ज़िम्मेदारी और पद दिए जाने की संभावना है। देश में पिछले 24 घंटों में कोरोना संक्रमण के छप्पन हज़ार से ज़्यादा नए मामले सामने आने से संक्रमितों की संख्या उन्नीस लाख चौसठ हज़ार के पार हो गई है। 904 लोगों की मौत से मृतकों की संख्या चालीस हज़ार छह सौ निन्यानवे पर पहुँच गई है। स्वस्थ होने वालों की दर सड़सठ दशमलव छह दो प्रतिशत पर पहुँच गई है और मृत्यु दर दो दशमलव शून्य सात प्रतिशत है। पिछले 24 घंटों में महाराष्ट्र में सबसे ज़्यादा 3,810, आंध्र प्रदेश में 1322 और बिहार में 908 सक्रिय मामले बढ़े हैं। वहीं तमिलनाडु में नौ सौ अड़सठ, राजस्थान में चार सौ सैंतीस और उत्तराखंड में 143 सक्रिय मामले कम हुए हैं। रिज़र्व बैंक की तीन दिनों तक चली मौद्रिक नीति की समीक्षा बैठक के नतीजे आ चुके हैं। इसमें रेपो रेट को लेकर कोई फैसला नहीं लिया गया है। इसका मतलब ये हुआ है कि आपको ईएमआई या लोन की ब्याज दरों पर नई राहत नहीं मिलेगी। रिज़र्व बैंक के गवर्नर ने कहा कि ग्लोबल इकोनॉमी अब भी कमज़ोर है, हालाँकि विदेशी मुद्रा भंडार में बढ़त का सिलसिला जारी है। इस बीच शेयर बाज़ार में बढ़त बरकरार है। कुछ देर पहले सेंसेक्स करीब 200 और निफ्टी 60 अंक मजबूती के साथ कारोबार कर रहा था। आर्मी के जवानों को सोशल मीडिया ऐप डिलीट करने के सेना के आदेश को चुनौती देने वाली याचिका को Delhi हाईकोर्ट ने खारिज कर दिया है।
कोर्ट ने इस याचिका को खारिज करते हुए आदेश दिया है कि जवानों की सुरक्षा और इंटेलिजेंस की सूचनाओं को देखते हुए सेना को ये फैसला लेना पड़ा है। कोर्ट में याचिका पर हुई सुनवाई के दौरान सेना के द्वारा इस मामले में एक सीलबंद ड्राफ्ट भी दायर किया गया था। इंटेलिजेंस से मिलने वाले इनपुट्स के आधार पर सोशल मीडिया ऐप का इस्तेमाल कर रहे और दूर दराज के इलाकों में तैनात जवानों की खुद की सुरक्षा दांव पर थी। इसके अलावा जवानों से जुड़ी संवेदनशील जानकारियाँ इन ऐप के माध्यम से अपडेट हो रही थी, जो खतरनाक स्थिति है। माइक्रो ब्लॉगिंग वेबसाइट ट्विटर ने कोरोना के बारे में गलत जानकारी साझा करने को लेकर अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के कैंपेन अकाउंट पर अस्थायी रूप से रोक लगा दी है। इससे पहले फेसबुक ने कोविड 19 के बारे में गलत जानकारी और वीडियो को ट्रंप के पेज से हटा दिया था। इस वीडियो में फॉक्स news को दिए गए इंटरव्यू के अंश हैं, जिसमें कहा गया है कि कोविड 19 के लिए बच्चे लगभग इम्यून हैं। ट्विटर के स्पोक्स पर्सन ने इस वीडियो को हटाने के लिए कहा है कि ये वीडियो कोविड 19 के बारे में गलत सूचना को लेकर ट्विटर नियमों का उल्लंघन है। फेसबुक ने भी इस पोस्ट को हटाने के पीछे उसकी नीतियों के उल्लंघन का हवाला दिया है। ये पहली बार है जब फेसबुक ने अमेरिकी राष्ट्रपति के पेज से किसी वीडियो को गलत और खतरनाक जानकारी वाला बताते हुए हटाया है। मुंबई में बारिश के कारण बुरा हाल है। लगातार बारिश होने के कारण शहर के कई हिस्सों में पानी भर गया है। हालात ये हैं कि सिर्फ़ 12 घंटे में ही मुंबई के कोलाबा इलाके में इतनी बारिश हो गई जितनी 46 साल में नहीं हुई। आज भी मुंबई में तेज बारिश का अलर्ट जारी है। तेज हवाएँ चलने की बात कही गई है। आज दोपहर के करीब दो बजे चार दशमलव तीन तीन मीटर ऊंचाई की हाई टाइड की चेतावनी दी गई है। किसी आपात स्थिति में फंसने पर बीएमसी की ओर से सभी ज़रूरी हेल्पलाइनों के नंबर जारी किए गए हैं। गेमिंग प्लेटफॉर्म डब्ल्यूटीएफ स्पोर्ट्स ने भारतीय महिला क्रिकेटर हरमनप्रीत कौर और टीम इंडिया के बल्लेबाज सुरेश रैना को ग्लोबल एम्बेसडर नियुक्त किया है। डब्ल्यूटीएफ स्पोर्ट्स कल भारत में लॉन्च किया गया। हरमनप्रीत और रैना भारतीय क्रिकेट के शीर्ष खिलाड़ियों में से एक हैं। रैना को रणनीतिक साझेदार बनाना भी काफ़ी उत्साहित करने वाला है। तो ये थे अब तक के खास खास समाचार। इजाज़त दीजिए, नमस्कार।
खबरों की हलचल और देश विदेश का मिजाज। आप सुन रहे हैं Aaj Tak Radio.